बरेली की थाना भमोरा की ग्राम नवदिया चाडपूर की रहने वाले मनोज ने ऐसे सी सी शिकायत की है कि कुछ लोगों ने उसे घर में घुस कर उसके भांजी का अपारण कर लिया था और रंगदारी मागी थी जब उसने इसकी शिकायत पुलिस में की तो पुलिस ने अभी तक कोई कारिवाही नहीं की है मनुज पुत्रि स्वर्गिय नेमचंद निवासी ग्राम नवदिया चाडपूर थाना भमोरा का रहने वाला है 7 सितंबर 2022 को रातरी आठ बच कर 30 मिनट पर लगबक उसके घर के पास एक सफेद रंगी टाटा सूमू गाड़ी की नमबर प्लेट नहीं थी आकर रुकी उसकी पतनी चटपर सो रही थी अभी गाड़ी से पांच लोग उतरे और घर के अंदर घुस आए उसके भांजे विनोध को जबर्दस्ती उठा कर गाड़ी में डाल कर ले गए इसका शोर मचाया तो मालूं हुआ गाओं के लड़के नहीं उसका अपारड करके ले गए हैं उससे रंगदारी मांगते थे जिसके कारड़ विनोध से रंजिश रखने लगा था उसका आरूप है कि इसी कारड़ उसने विनोध का अपारड कर रंगदारी मांगने का आरू तो मुझे पता लगा कि एक वाइट कलर की गाड़ी आई थी जो हमारे दरबज्जे पर आगे लगी बद दो मिनट में उनने हमारे भांजे को उठाया और उठा के गाड़ी में ले जाके उनने दो मिनट के अंदर ही ले जाके तुरंत ही लेकर चले यह पूछती रही क्या बा लेकर चले ही गए कुछ भी ना चोकी पर कोई उनने इतला दी हम चोकी गए थाने गए फर जगए गए रात पर बागते रहे यह तो सर कन्फॉम जो आई थे उनमें से तो मैं किसी को नहीं पहचान पाए क्यों मैं तो था नहीं यह थी ती लेकिन एक बंदा है उससे पहले रिंजे सोग जिये तो के स्नाम है अब आपकर कोंच गांगा मामला नवदिया चानपूर बंवरा थाने गए उनने तैरी लिख ली अपने पास अपने पास अब से लेगे ते बाग गाड़ी घर पर लगाई थी ती वाइट गलर की गाड़ी ती शोमू टाटा यह थी गाड़ी के नमर प्लेट खुली हुई थी बागी ना कहीं पुलिस लिखा हुआ था ना नॉर्मल गाड़ी थी ना ब्लैक सी से थे नॉर्मल गाड़ी थी लड़केई 16-17 इस साल इंटर का उसका एड़िशन है उसके पेपर ही चलना है बिनोत देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर